Hi, my name is Sonam and welcome to another episode of House of Wellness. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अच्छी स्लीप के लिए कौन से तीन पॉइंट्स हमें याद रखना ज़रूरी है। नंबर वन, शाम के चार बजे के बाद चाय, कॉफ़ी, चॉकलेट्स इन सब का सेवन ना करें क्योंकि ये हमारी पीसफुल स्लीप को डिसरप्ट करते हैं। नंबर टू, अगर आप एक बहुत हैवी डिनर करके इमीडिएटली आधे घंटे या एक घंटे में सोने चले जाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपकी स्लीप में खलल पड़ेगा ही, क्योंकि इनडाइजेशन होने के चांस है जिससे आपकी स्लीप में रुकावटें आए। तो प्लीज़ जो आप नाइट का डिनर करते हैं उसे आप लाइट रखिए, जितना आप लाइट रख सकते हैं। अगर कभी हैवी डिनर हो गया है तो घर में लाइट वॉक्स कीजिए, थोड़ा सा टहलिए और फिर सोने जाइए, ना कि सीधे डिनर के you know dining table से आप बिस्तर पे चले जाएँ, ये बिल्कुल ही ना करें। और थर्ड चीज़, अगर आप अपनी स्लीप पे वर्क कर रहे हैं और आपको पता है कि आपको स्लीप आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, अगर आपने जैसे आठ बजे शाम को डिनर किया है और आप बारह, साढ़े बारह, एक के पहले नींद आपको नहीं आने वाली है, there is a good chance कि आपको दस और ग्यारह बजे के बीच में भूख लगेगी। इस टाइम पर नॉर्मली हम एक चूहे की तरह रूम से रूम बर्नियाँ खोलते हैं, हमारा फ्रिज खोलते हैं कि कौन सी कंपार्टमेंट से हमें <laughs> क्या मिल सकता है, और ये टाइम पे हमारी बिंजिंग ज़्यादा होती है जिससे हमारी हेल्थ को नुकसान होता है और वेट बढ़ता है। तो अगर आपको पता है कि आप बारह, एक, दो बजे तक जागने वाले हैं और आपने आठ बजे डिनर किया है, जो दस और ग्यारह बजे का स्लॉट है, प्लान योर मील्स कि अगर मुझे इस समय भूख लगेगी तो मैं दो बॉयल्ड अंडे खाऊंगी या मैं एक कप सूप पीऊंगी या एक प्लेन मेथी खाकरा खाऊंगी। जो भी है आप प्लान करके रखिए और अगर आपको भूख लगती है only reach out for that. So keep all these points in mind. हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Cheers to wellness. Stay safe.